So hey guys welcome back with another video. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं admit card के बारे में, जो आपका एग्जाम 28 तारीख को होने वाला है, 28 अगस्त को, उसकी admit card यार आ चुका है, राइट। जो मेन एग्जाम सीईटी का होने वाला है, डीएसयू का, Delhi Polytechnic, उसका admit card आ चुका है यार। उसके admit card को कैसे डाउनलोड करेंगे एंड उसका आगे का प्रोसेस क्या होने वाला है, आज की इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में जानेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम डीएसयू की वेबसाइट पे चले तो यार यहाँ पे आपको जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, राइट। यहाँ पे अप्लाई now के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको एक न्यू वेबसाइट पे ये रीडायरेक्ट कर देगा, राइट। जैसे कि इस प्रकार का आपको पास न्यू का न्यू इंटरफेस आ जाएगा, राइट। फिर उसके बाद साइन इन पे क्लिक करेंगे तो यार एंड उसके बाद हम अपनी आईडी को लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे लॉगिन करने के बाद यार यहाँ पे आपको आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन होने के बाद यार आपको ऑप्शन, तीन ऑप्शन मिलेगा, my application, preview form and यहाँ पे आपका दिख जाएगा ऑप्शन admit card का। तो admit card के ऑप्शन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे यार यहाँ पे आपके पास फिर नेक्स्ट इंटरफेस खुल जाएगा। इस प्रकार का कुछ इंटरफेस खुलेगा आपको। फिर यहाँ पे हम जैसे ही ये व्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यार यहाँ पे हमारे पास जो हमारा admit card है सीईटी का मेन एग्ज़ाम, जो सीईटी का फाइनल एग्ज़ाम होने वाला है 28 तारीख को, उसकी admit card आ जाएगा, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप रोल नंबर लिखा रहेगा, फिर कैंडिडेट का थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन लिखा रहेगा, किस प्रकार का वो कैंडिडेट है, उसकी डिटेल, आईडी वगैरह सब। फिर यहाँ पे आपका टेस्ट डिटेल लिखा रहेगा, किस प्रकार, पहले यार टेस्ट डिटेल में आपका लिखा रहेगा कोर्स, कौन सा कोर्स का टाइप आप किसके लिए अप्लाई करा है आपने, एंड फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन, आपका एग्जामिनेशन का डेट क्या है, राइट। जैसे कि हम सभी को पता है 28 तारीख को हमारे पास जो हमारा सीईटी का मेन एग्जाम है वो होने वाला है, तो यहाँ पे 28 तारीख लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे लॉगिन टाइमिंग लिखा हुआ है, सिंस यार ये ऑनलाइन पेपर है तो यार यहाँ पे हमारे पास लॉगिन टाइम दे रखा हुआ है। तो यहाँ पे हमारे पास लॉगिन टाइमिंग दे रखा है टू पी एम का, राइट। दोपहर के 2 बजे हमें लॉगिन करना पड़ेगा यहाँ पे। फिर यहाँ पे एग्ज़ाम स्टार्ट टाइम तीन पी एम पे हमारे पास अराउंड थ्री पी एम के आसपास हमारे पास एग्ज़ाम की क्वेश्चंस आने स्टार्ट हो जाएंगे। फिर यहाँ पे हमारे पास तीन तारीख तीन बजे हमारे पास एग्ज़ाम हो जाएगा, तीन बजे स्टार्ट हो जाएगा हमारा एग्ज़ाम। फिर हमारे पास ड्यूरेशन ऑफ the test रहेगा यार हंड्रेड मिनट्स का। फिर अगर वर्चुअल एग्जामिनेशन रूम जो है यहाँ से, ये मेरे हिसाब से यार यहाँ पे ऑपरेट करने का है, जो आपका प्रॉक्टेड एग्ज़ाम होगा वहाँ पे ये ऑपरेट होगा। फिर यहाँ पे user ID and for the taking exam, यहाँ पे यूज़र आईडी दे रखा है। फिर जो आपका ऑनलाइन पासवर्ड जब आप भरेंगे उस वाले वेबसाइट पे, जो आपका एग्जामिनेशन का वेबसाइट होगा उस पर यूज़र एंड आईडी पासवर्ड ये दोनों लिखा हुआ है यहाँ पे, तो यह यहाँ पे वो दोनों डाल के आप लॉगिन कर लेना दो बजे। यहाँ पे यार एक बात मैं बता दूँ कि ये टाइमिंग सबकी अलग हो सकती है, तो ये मत नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना कि हमारे पास ये टाइमिंग नहीं आई है, राइट। तो टाइमिंग शायद अलग-अलग हो सकती है, लेकिन उसकी चिंता करने वाली बात नहीं है। फिर यहाँ पे यार आप देख सकते हैं यहाँ पे डीएसयू के रजिस्ट्रार का सिग्नेचर है। फिर यहाँ पे कुछ बहुत डिक्लेरेशन दे रखा है, ये डिक्लेरेशन आप पढ़ लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका कैंडिडेट का सिग्नेचर लिखा रहेगा। टेस्ट देने से पहले हमें पास जो मॉक शेड्यूल है वो दे रखा है। मॉक शेड्यूल को करना इम्पोर्ट, मॉक टेस्ट पेपर करना इम्पॉर्टेंट है यार, मोस्ट कंपलसरी है। अगर आप पेपर नहीं देते हो मॉक टेस्ट तो प्रॉब्लम हो सकती है मेन सीईटी में, राइट। तो कम से कम एक मॉक टेस्ट पेपर को देना ज़रूरी है। एंड यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे कहते हैं कि हर रोज़ देना है, जितनी जितनी तारीख से देखा है उसके बीच में सा, सारे दिन देना है। तो मैं बता दूँ यार नहीं, यहाँ पे जिस जिसका टाइम दे रखा है, जैसे यहाँ पे twenty first and twenty fourth अगस्त दे रखा है, तो सिर्फ और सिर्फ ये दोनों दिन ही होगा, क्योंकि यार यहाँ पे एंड लिखा है, अगर बिटवीन या टू लिखा रहता तो यहाँ पे हम समझ सकते थे कि हमें हर रोज़ देना पड़ेगा इतने तारीख से लेकर इतने तारीख तक। लेकिन यहाँ पे एंड का लिखा हुआ है, साइन दे रखा है, तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ दो ही दिन देना पड़ेगा हमें mock test paper, right. Then यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत डिटेल्स दे रखी है जो कि आपको पेपर देते वक्त नहीं करना है, राइट। यहाँ पे मैं टेंथ पॉइंट पे देख लो यार, यहाँ पे no toilet and other breaks will be allowed to the entire during the test. यहाँ पे आप टॉयलेट करने के लिए एंड किसी भी किसी भी तरीके का ब्रेक नहीं ले सकते हैं। अगर आपको पानी प्यास लग जाता है, पानी ड्रिंकिंग वाटर अपने साथ रखें अगर ज़रूरी है। आ, तो अगर मैं कहूँगा यार ये सब मत करो, आ, मतलब थोड़ा सा भी ब्रेक मत लेना एंड वाटर वगैरह सबके एक घंटे का ही तो टाइम है यार। एक घंटे के बाद अगर आप एक घंटे तक कुछ नहीं पीती हो या कहीं नहीं जाते हो ब्रेक तो कुछ हो नहीं जाएगा, तो इसलिए इस तरीके की मत कर देना, राइट। एंड यहाँ पे question of have no negative marking, मैं फिर से बता दूँ इस साल डीएसयू ने बोनस दिया है आपको, ये बोनस चांस है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो जितने क्वेश्चन हो सके उतने निकालने की कोशिश ज़रूर करना, राइट। एंड यहाँ पे टेस्ट देने के लिए पीसी लैपटॉप का विंडो होना चाहिए ओ एस सेवन सेवन या सेवन से ऊपर का, राइट, विद सुटेबल एंड्रॉयड। अगर लैपटॉप या पीसी आपके पास नहीं है तो स्मार्टफोन अच्छा सा होना चाहिए एंड्रॉयड का। एंड यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं। During the entire test each candidate activity will be monitored and recorded using the webcam and microphone. एक से एक आपकी जितनी भी एक्टिविटी आप करेंगे पेपर के दौरान, आपका वो सारा का सारा नोट होगा, रिकॉर्ड होगा। तो आप इस तरीके की चीज़ें मत कर देना जिससे कि वहाँ पे उनका एग्ज़ाम को कैंसिल करने की चांस, राइट। एंड यहाँ पे एक चीज़ लिखा हुआ है कि यार आपका जब भी पेपर होगा उसके 60 मिनट पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने बताया था कि आपके पास स्टार्टिंग टाइम आपका तीन बजे का है तो और आपको दो बजे लॉगिन करना पड़ेगा, राइट। तो उसी प्रकार का यहाँ पे लिखा हुआ है सारी चीज़ें, एंड डूज एंड डोंट्स लिखा हुआ है यहाँ पे, थोड़े बहुत पढ़ लेना, ये पढ़ लेना यार पेपर देने से पहले, तो ये इंपॉर्टेंट है, राइट। फिर उसके बाद आ गया है यहाँ पे प्रिंट का बटन का ऑप्शन। तो जैसे ही आप प्रिंट पे ऑप्शन करेंगे तो यार यहाँ पे आपके पास प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप प्रिंट कर लेना। देन यहाँ पे आप प्रिंट करके आप निकाल सकते हैं, पीडीएफ में सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी यार admit card की आपकी डिटेल्स। एंड यहाँ पे मैं बता दूँ मॉक टेस्ट पेपर के बारे में, तो यार मॉक टेस्ट पेपर कंपलसरी है, सभी को करना कंपलसरी है। एंड यहाँ पे काफ़ी बच्चे अभी ये कर रहे हैं कि लॉगिन एंड पासवर्ड आईडी आ चुका है उनका, तो यार अभी ही लॉगिन कर रहे हैं यार, उनके पास क्वेश्चन पेपर नहीं आ रहा है। तो यार मैं बता दूं कि जिस टाइम आपका जौन सा टाइम दे रखा है उसी टाइम पे आपके पास क्वेश्चंस आएंगे, राइट। तो पहले ही लॉगिन करने का कोई फ़ायदा नहीं है यार, एंड कम से कम आधे घंटे पहले लॉगिन करो यार, एक घंटे पहले लॉगिन करना, ठीक है। देन यहाँ पे काफ़ी बच्चों का ये डाउट है कि हमारे पास अभी तक ईमेल नहीं आया है, तो ईमेल यार आ जाएगा, चिंता मत करो। आपने रिसेंट में ही शायद आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा या एडिटिंग करके ऑप्शन भरा होगा, डाला होगा, तो इस प्रकार से अभी काफ़ी बच्चों के पास ईमेल नहीं आया है, तो डोंट वरी, ईमेल आ जाएगा, उसकी चिंता मत करो, राइट। बाकी और भी कोई प्रॉब्लम हो तो बताना ज़रूर कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शानदार टॉपिक के साथ। Bye bye.